Hi friends, welcome to my blog. तो गाइस आज है आ, मम्मी आज वापस आने वाली है, उनके जो operation था वो हो गया है और उसके अलावा मैं बनाने वाली हूँ आज मटर पनीर। और काफ़ी दिनों से मैं जिम नहीं गई हूँ तो मेरा वेट अच्छा खासा बढ़ गया है। <laughs> अब क्या कर सकते हैं, अब कल से जाऊँगी क्योंकि मम्मी नहीं थी ना यहाँ पे, तो कोई भी नहीं था तो अकेले जाती, तो इसलिए। तो let's see.
तो गाइस ये है हमारी मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने की पूरी प्रिपरेशन मैंने कर रखी है। सारी सब्जियाँ वगैरह मैंने काट के रखी हुई हैं। तो ये मैंने पीस लिया है, इसका पूरा मिक्सचर वगैरह बन गया है। अब इसको मैंने तेल में, तेल थोड़ा गर्म करके, एक्चुअली मुझे थोड़ा गर्म करना था लेकिन आ, मतलब बहुत ज़्यादा मुझसे लगता है मैंने तेल डाल दिया, बट अब क्या कर सकते थे, डल गया था तो कुछ नहीं कर सकते थे। <laughs> तो फिर उसमें पनीर वगैरह, क्योंकि ये ना अंदाज़े आपको तब होते हैं जब आप ना रेगुलर काम करते रहो, खाना बनाते रहो। अब मैं रेगुलर तो बनाती नहीं हूँ तो मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि कितना तेल लेना चाहिए। तो खैर सारी चीज़ें करके हमने, मैंने पनीर को पहले ऑलरेडी फ्राई कर लिया था उसके अंदर, क्योंकि पनीर ना उससे सॉफ्ट हो जाता है थोड़ा सा, बहुत हार्ड नहीं रहता है। तो ये इसके अंदर मैंने कुकर में थोड़ा गर्म वही वाला जो तेल था ना ऑलरेडी जिसमें मैंने पनीर तला था, उसी को मैंने इसमें ट्रांसफ़र करके पूरा मसाला इसमें डाल दिया। अब एक्चुअली मैं चाह तो रही थी कि मसाले का भी पूरा अच्छे से पिक्चर लूँ, लेकिन क्या होता है कि वो भाप आने लगती है और फिर एक हाथ से मोबाइल पकड़ो, एक हाथ से करो, वो वो बहुत अनसेफ भी होता है ना, कभी भी कुछ भी गिर जाता है। तो इसमें मैंने मिर्च डाल दी, धनिया धनिया पाउडर डाला और हल्दी डाली और डाला मैंने नमक। तो ये सारी चीज़ें डाल के ना मैंने इसको पूरा का पूरा उसे चलाना शुरू कर दिया धीरे धीरे। तो वो मसाला जो होता है थोड़ा सा भून लेना चाहिए अच्छे से, तब वो ज़्यादा अच्छे से बनता है। तो वही मैंने करने की कोशिश करी। सो ये जो मेरा मसाला है गाइज़, ये बन गया है, ये ऑलमोस्ट मतलब तल चुका है। अब इसके बाद मैं इसको, इस मसाले को जो है इसमें निकालूंगी। तो मैंने इसमें जो मटर है, हमारी जो मटर थी ना मैंने छील के रखी हुई थी, वो मटर भी मैंने इसके अंदर शिफ्ट कर दी सारी की सारी। और उसके बाद ना मैंने इसमें जो आलू थे ना वो भी काट काट के डाल दिए। और यार क्या होता है ना कि क्योंकि मुझे इतना आइडिया नहीं है <laughs> खाने वाने का, तो देखो सारी चीज़ें ना गिर रही थी मुझसे। और ये भी एक रीज़न था कि आ, मतलब मैं थोड़ी सी अकलमंदी से तो मैंने काम किया ही नहीं, मैं थोड़ा कटोरी में ले सकती थी अगर मैं चाहती तो ईज़िली ट्रांसफ़र हो सकता था, बट ठीक है। फिर मैंने पनीर भी करने लिए मुझे लगा, मैंने कहा पनीर ज़्यादा गिर जाएगा यार, <laughs> तो मैंने उसको ना फिर कैमरे को ऑफ़ करके मैंने उसमें पनीर वनीर डाल के ना अब ये मैंने सारा चला दिया। अब कुछ नहीं है करना यार, बहुत सिंपल सा प्रोसीजर है, बस थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा हो गया था, बाकी तो सब्ज़ी मुझे तो सही लग रही थी, मतलब ठीक ही लग रही थी कि अच्छी लगेगी। और ये हमारी जो सब्ज़ी है इसको थोड़ा सा मैंने वो कर दिया था, मतलब कुकर में सीटी लगा दी दो, तो उसके बाद ये बनके तैयार हो गई थी। और ये तो हमारी रोटियाँ, मैंने चार छः रोटियाँ बनाई थी एक्चुअली। मुझे लगा था मम्मी पापा हमारे जो ड्राइवर अंकल है वो भी खाएंगे, लेकिन बस वो तो आई रात को।
तो फाइनल सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है और सब्ज़ी तो देखो गरम गरम देखने में ही अच्छी लगती है। तो ये गरम गरम सब्ज़ी अच्छी तो लग रही थी लेकिन मज़ा नहीं आ रहा था उसको देख के ना, क्योंकि मैं उसको दिखा नहीं पा रही थी ठीक से। <laughs> ठीक है, तो कोशिश तो बहुत की मैंने, पर ठीक है अभी नहीं हो पा रहा था तो क्या करूँ यार। <laughs> तो ऐसा है गाइस हमारा ये तो प्रिपरेशन हो गया। और ये ना बाहर का बिल्ला है यार, ये आ जाता है और बहुत लड़ाई करते हैं। तो आज मेरा माइलो जो है ना वो भी बहुत लड़ रहा था, बहुत आवाज़ें निकाल रहा था, आप सुन ही रहे होंगे वो आवाज़ें। <laughs> तो बहुत परेशान हैं इन दोनों से हम, लेकिन ठीक है चलता है, आप क्या कर सकते हैं, जानवरों को थोड़े कुछ बोल सकते हैं आप। और गाइस ठंड की शुरुआत हो गई है तो मेरे जो कैट्स हैं ना दिन में भी अंदर ही घुसे रहते हैं, ठीक है, अंदर ही बेड पे बैठे रहते हैं। तो ये मैंने जो इनका जो बेडशीट जो आपको लग रहा है ना ये बहुत ज़्यादा साफ़ था, बट क्योंकि ये पूरा दिन मिट्टियों में घूमते हैं और फिर उसके ऊपर आके बैठ जाते हैं तो एकदम ख़राब हो जाता है। अब मैं रोज़ रोज़ नए ब्लैंकेट कहाँ से लाऊँ, और फिर ये मौसम में ना ब्लैंकेट सूखते भी नहीं हैं। So that is a big problem. मैंने कहा चलो बॉम्बे तो जाना ही है, थोड़े ही टाइम की तो प्रॉब्लम रह गई है। और एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ दिखाती हूँ आपको, वो है ये हमारी कालू। <laughs> ये हमारी कालू है, हमारी पर्शियन बिल्ली है। और गाइज़ ये भी कोई परचेज़ नहीं की हुई है, रेस्क्यूड है, पर ये बहुत ही ज़्यादा क्यूट है और बहुत इसकी हरकतें तो और ज़्यादा क्यूट हैं। <laughs> तो गाइज़ ये था हमारा मेरा आज का ब्लॉग, ठीक है। आ, मैं काफ़ी दिनों से, काफ़ी दिन हो गए मुझे, मैं जिम नहीं गई हूँ और मुझे उसका जो असर है पूरा पूरा अपने फेस पे दिख रहा है अच्छे से कैमरे में शूट करते हुए, बट जाऊँगी कल से। <laughs> और ये अब खाने वाने का सामान आ गया, अब ये सब मुझे ही हैंडल करना है क्योंकि मम्मी तो अब कर नहीं पाएंगी काफ़ी टाइम तक, है ना। तो ये सारा सामान वगैरह आ गया था। मेरे को एक्चुअली मैं बहुत कंफ्यूज और बहुत डर सी रही थी, मैंने कहा यार मैं करूँगी क्या, इसका इतना सारा सामान आ गया है, पर ठीक है देखते हैं कि कैसे हैंडल किया जाएगा। तो गाइस मम्मी जो है ये सब कर रही थी, अपना सामान वगैरह लगा रही थी बेसिकली। एक्चुअली उनका हाथ वगैरह काफ़ी, उनको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, बहुत ज़्यादा। वो बता रही थी कैसा लग रहा है उनका हाथ काट दिया, because काफ़ी मोटी हड्डी है जो टूट गई थी जिसको निकाला है। तो it's okay यार, लाइफ में पता है कभी भी कभी भी कुछ भी हो जाता है, तो you know कभी भी नहीं ज़्यादा ना सोचना नहीं चाहिए लाइफ में, बस अपनी हेल्थ आपकी अच्छी होनी चाहिए, सब ठीक होता है। तो I hope आपको आज का ब्लॉग अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर।